देश को एक और international cricket stadium मिलने जा रहा है जो उत्तर प्रदेश के varanasi में बनेगा और जिसका आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शिलान्यास कर दिया है। सबसे खास बात यह है कि varanasi में यह बनने जा रहा है। आइए हम आपको इस स्टेडियम के बारे में वो सब बताते हैं जो आप जानना चाहते हैं, लेकिन उससे पहले जरा सुनते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इस स्टेडियम को लेकर क्या कहना है।
से इस स्टेडियम की तस्वीरें बाहर आई हैं, हर काशीवासी गदगद हो गया है। महादेव की नगरी में ये स्टेडियम, उसकी डिजाइन स्वयं महादेव को ही समर्पित है। इसमें क्रिकेट के एक से बढ़कर एक मैच हो गए। इसमें आसपास के युवा खिलाड़ियों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर के स्टेडियम में ट्रेनिंग का मौका मिलेगा और इसका बहुत बड़ा लाभ मेरी काशी को होगा।
varanasi के राजा तालाब इलाके में गंजारी गांव में रिंग रोड पर करीब 450 एकड़ में ये स्टेडियम बनेगा। ये स्टेडियम सरकार और बीसीसीआई के सहयोग से तैयार किया जा रहा है। इस स्टेडियम को बनाने में उत्तर प्रदेश सरकार ने 120 करोड़ रुपए खर्च किए। ये स्टेडियम यूपी सरकार और बीसीसीआई के सहयोग से तैयार होगा। इसके लिए प्रदेश सरकार 120 करोड़ रुपए खर्च करेगी। मुख्यमंत्री yogi adityanath ने इस स्टेडियम को लेकर खुशी जाहिर की। बीसीसीआई 330 करोड़ रुपए खर्च करेगा। बनारस के गंजारी गांव की भूमि पर इस स्टेडियम का निर्माण शुरू होगा। करीब 450 एकड़ में बनने वाला ये स्टेडियम भगवान भोलेनाथ से प्रेरित है। स्टेडियम की खास बातें: इसका डिजाइन डमरू जैसा होगा। इसकी छत अर्धचंद्राकार जैसी होगी। वहीं त्रिशूल जैसी फ्लडलाइट्स जिनका पैटर्न बेलपत्र जैसा होगा। इसकी खूबसूरती देखते ही बनती है। ग्राफिक्स देखकर इसकी अनोखी तस्वीर आंखों में समा जाती है। जब ये स्टेडियम बनकर तैयार हो जाएगा तो यहाँ के लोगों के लिए रोजगार के नए अवसर भी पैदा होंगे। इस स्टेडियम में करीब 30,000 लोगों के बैठने की क्षमता है। वहीं सीढ़ियां घाट की सीढ़ियों जैसी होंगी। दिसंबर 2025 तक ये स्टेडियम पूरी तरह से बनाने का टारगेट है और इसमें 7 क्रिकेट पिच बनाई जाएंगी।
आपको बता दें कि ये उत्तर प्रदेश का तीसरा स्टेडियम होगा। इससे पहले लखनऊ और कानपुर में भी स्टेडियम मौजूद हैं, लेकिन बनारस में तैयार हो रहा ये स्टेडियम उनसे काफी अलग होगा। फिलहाल इस स्टेडियम की घोषणा के साथ ही लोगों की इसको देखने की उत्सुकता भी बढ़ गई है। हालांकि इसके लिए सभी को दिसंबर 2025 तक का इंतजार करना पड़ेगा।